हे गाइस, क्या हाल है भाई? तो फिर से एक नई वीडियो में सभी का स्वागत है। तो आज की जो वीडियो उसमें हम करने वाले हैं the last burst Beyblade का रिव्यू, जो कि है ये गाइस, ये है beyblade burst सीरीज का लास्ट beyblade barricade Lucifer. तो आज इसका unboxing करेंगे। unboxing सिर्फ एक पैकेट में से निकालना है हमको। ये फेक वाला है, ओरिजिनल वाला भी आएगा कभी ना कभी, तो जल्दी जल्दी। और ओरिजिनल वाले में जो ये है गाइस, ये इसका जो ड्राइवर है, परफॉर्मेंस टिप है, वो थोड़ी सी शार्प है ऊपर से, लेकिन ये वाली हमें लूसीफर दी एंड वाली, सॉरी लूसीफर वेरिएंट लूसीफर वाली मिल गई है हमको। तो उसमें अब हम कुछ कर नहीं सकते। फेक बेब्लेड्स में हमेशा ये घपला करते ही हैं ये लोग। तो ये हमको डिस्क मिलती है इसके साथ में, और ये हमारा barricade Lucifer है, जिसका ये रबड़ है या नहीं है मुझे देखना होगा। ओके, रबड़ है इसके अंदर, चार रबड़। जो वेरिएंट है उसमें ज़्यादा रबड़ होते थे, लेकिन इसमें चार ही हैं और सब के सब सही में रबड़ हैं। चलो फेक वाले रबड़ लगाने लग गए हैं आजकल, पहले तो वो लगाते ही नहीं थे भाइयों। तो barricade Lucifer है, इसके स्टिकर्स हमारे पास ये रहे, इनको लगा लेते हैं भाइयों। लगा के क्या दिक्कत है, रुको लगा ही लेते हैं भाइयों। ये बहुत ही ईजिली लग जाएंगे जहाँ तक मुझे लगता है। ये देखा, बहुत जल्दी भी लग जाएंगे क्योंकि थोड़े से ही स्टिकर्स हैं। ओ शिट, ये तो झंझट है भाई। हाँ, तो फेक स्टिकर्स कुछ ज़्यादा चलते नहीं हैं, उसका तो भाई कुछ किया नहीं जा सकता, बट जो भी है ये है गाइस। और चिच्चा, ओ नो, ओके हो गया, ये लग गया है। उसके अलावा हमको लगाने हैं ये, ये कहाँ लगेंगे भाई? ठीक है गाइस, इसको लगाते हैं हम यहाँ पे। तो ऐसे कुछ स्टिकर्स लगेंगे भाइयों, जल्दी जल्दी से लगा लेते हैं। और आज वीडियो एडिट नहीं होगी, मुश्किल से थोड़ा बहुत हो जाएगा, वैसे भी होती नहीं हमारी एडिट ज़्यादा, बट जितनी भी होती है उतनी भी नहीं होगी आज। <laughs> वहाँ भी जाएंगे गाइस। ओके, ये बैरिकेड को लगा लेते हैं भाई, बढ़िया से बैरिकेड बना देते हैं इसकी। बैरिकेड बैरिकेड, ये लास्ट स्टिकर बचा है भाइयों, और ये लास्ट ही beyblade है, beyblade burst सीरीज़ का। इसके बाद आएगी beyblade फोर्थ जनरेशन, जो कि मुझे नहीं पता क्या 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 कुछ खास होने वाला है, लेकिन भाई मस्त होने वाला होगा इतना तो पता है। टीटी हमेशा कुछ ना कुछ मज़ेदार करता ही रहता है, जैसे कि पहले उन्होंने प्लास्टिक जन के बाद मेटल सीरीज़ लाई थी, मेटल सीरीज़ नेक्स्ट लेवल थी, उसके बाद बर्स्ट सीरीज़ भी नेक्स्ट लेवल थी। अब देखते हैं क्या लाएंगे ये। और ये भी पोकेमोन की तरह एवरग्रीन थ्री सीरीज़ बना दिया ना beyblade बर्स्ट को भी, सॉरी बेब्लेड्स को, तो अब इनका आता ही रहेगा भाई लगभग मेरे ख्याल से। अब ये कभी बंद होंगे नहीं, जैसे पोकेमोन कभी बंद नहीं होंगे वैसे ही ये भी कभी बंद नहीं होंगे अब।
एवरग्रीन सीरीज़ बना दिया है इनको, होने भी नहीं चाहिए भाइयों, क्या दिक्कत है, चलते रहना चाहिए सिस्टम। ओके, ये है हमारा barricade Lucifer और अभी इसकी फाइट करते हैं और चला के देखते हैं क्या कुछ सीन है गाइस इसका, और देखते हैं इसके ब्लेड्स जो हैं वो खुलेंगे या नहीं खुलेंगे। स्टेडियम हम डीबी स्टेडियम यूज़ कर रहे हैं आज तो। थ्री टू वन हो जाए शुरू। ओके, ब्लेड्स खुल रहे हैं, बहुत मस्त मस्त मस्त, नाइस। ओ भाई, अरे और तेज लग रहा है तो, नाइस भाई। ये इसकी बैरिकेड है, जैसे वेरिएंट लूसीफर की बैरिकेड होती थी वैसे इसकी भी ये बैरिकेड है जो कि beyblade को टच करने से रोकती है। अभी इसका पूरा डेमो देख लेते हैं हम इसके साथ, जस्ट अखिलेश के साथ। Let's see क्या कर पाता है जस्ट अखिलेश इसके सामने। In three to one, oh shit, रुको फिर से करना पड़ेगा, ये तो दिक्कत हो गई गाइस। इन थ्री टू वन हो जाए शुरू। इन थ्री टू वन हो जाए शुरू। ओके, अब पता चल जाएगा। देखो बैरिकेड काम करती है लेकिन बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है बैरिकेड। और जैसे कि वेरिएंट लूसीफर बहुत जल्दी हार जाता था, सेम वही ये barricade Lucifer भी बहुत जल्दी हार जाता है। लेकिन इसका जो ड्राइवर है वो वेरिएंट वाला है, अगर इस वाला होता तो शायद ज़्यादा स्टेमिना बचता। देखते हैं भाई। ओ नाइस नाइस, लेट लॉन्च किया है, देखते हैं क्या जस्ट अखिलेश को फिर भी हरा पाएगा। और जवाब है ना, not chance, no chance, not chance कह रहा हूँ मैं भी। बारी है अल्टीमेट वेलकरी से करने की, इसको क्यों कर रहा हूँ मैं, barricade Lucifer की करते हैं अल्टीमेट वेलकरी से। और हाँ गाइस, ये beyblade जो बाय लिंक है इसका मैं दे दूंगा यहाँ पे व्यू प्रोडक्ट में, वहाँ से जाके बाय कर सकते हो। और जितने भी मेरे को डीबी के अच्छे अच्छे बेब्लेड्स मिलेंगे वो वाले, उनका लिंक मैं यहाँ पे व्यू प्रोडक्ट में दे दूंगा, तो जाके चेकआउट कर सकते हो और बाय कर सकते हो। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। थ्री टू वन, अरे चिच्चा, थ्री टू वन हो जाए शुरू। थ्री टू वन हो जाए शुरू। ये भाई अल्टीमेट वेलकरी हार सकता है बस, अल्टीमेट वेलकरी हार सकता है बस, और कोई नहीं हार सकता। <laughs> देखो फिर से करेंगे। Okay, in in three two one हो जाए शुरू। कम ऑन। ओ भाई ये मस्त था यार, ये मस्त था भाई। देखो हारा कोई नहीं है, बर्स्ट हुए दोनों, लेकिन एक टक्कर से बर्स्ट हो गए भाई दोनों। ये वाला मस्त था। एक बार और करना है मेरे को फिर ऐसा ऐसा अगर हो गया तो दोबारा से बर्स्ट, मज़ा ही मज़ा आ जाएगा भाई। बर्स्ट सीरीज़ में बर्स्ट नहीं होगा तो मज़ा क्या है, यही तो बात है। ओके let's see क्या होता है, अभी दोबारा से बर्स्ट हो पाएगा। थ्री टू वन हो जाए शुरू। नहीं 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 नहीं, ओके अब वेलकरी हार जाएगा।
ठीक है भाइयों, अब करते हैं ब्रेव वेलकरी से। ब्रेव वेलकरी वोल्केनिक ड्राइवर के साथ में आता है इस बार, और देखते हैं। इन थ्री टू वन हो जाए शुरू। ओ ये ओहो ओहो भाई हरा दिया, ब्रेव ने हरा दिया गाइस। ब्रेव के लिए होनी चाहिए तालियां। बारी है हमारे सबसे मस्त beyblade कह सकते हो या फिर सबसे <laughs> सबसे परफेक्ट beyblade जो कि हारता ही रहता है उससे। <laughs> चलो भाई इसी का इसी को लॉन्च करते हैं पहले। मेरी वेट मशीन कहाँ है यार, वेट देखना था मेरे को, पता नहीं यार कहाँ ये सारा सामान यहाँ वहाँ हो रहा है। और ओ भाई ओ, ओ, ओ स्टेमिना ख़त्म होते हुए पूरा का पूरा वहीं पे, और बैरिकेड शायद डिवाइन से भी जीत जाएगा ऐसे तो। यप भाई बैरिकेड डिवाइन से जीत गया, नाइस। दोबारा करेंगे इस बार, देखते हैं, let's see क्या डिवाइन बेलियल नहीं, इस बार जीत गया डिवाइन बेलियल काफ़ी ईजिली। उसके बाद स्प्रिगन से कर लेते हैं जो कि है boss Spriggan. In three two one हो जाए शुरू। वो मैंने कैसे लॉन्च किया, ये किससे फाइट कर रहा हूँ मैं भाई? माफ़ी चाहेंगे गाइस, माफ़ी चाहेंगे भाइयों, ये इनकी फाइट होनी थी भाई, किसके ऊपर चला गया मैं। अरे यार कैसा क्या क्या कर रहा हूँ मैं। चलो let's see यार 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 बॉस स्प्रिगन इतना क्यों भागते हो भाइयों। इन थ्री टू वन हो जाए शुरू। इसका जो परफॉर्मेंस टिप है गाइस बैरिकेड का, वो कुछ ज़्यादा खास है नहीं भाई, जो इसको स्टेमिना दे दे। लेकिन अभी ये दोनों आपस में अपनी अपनी पावर खींचते हुए देखते हैं किसको ज़्यादा पावर मिलती है इन दी एंड और कौन जीतता है ये बैटल, क्योंकि लेफ्ट स्पिन है स्प्रिगन भी और स्प्रिगन हारता है। नाइस। इसका मतलब ये है गाइस कि अगर मैं वैनिश फैफनियर से करूं तो वैनिश फैफनियर भी हार सकता है भाई, ये तो नेक्स्ट लेवल हो जाएगा। Okay let's see last Beyblade क्या वैनिश फैफनियर को हरा पाएगा, वही देखना। ये देखो भाई इनकी बैरिकेड, ओ भाई देख सकते हो यार भाई इनका तो अलग से मस्त चीज़ था ये तो, कुछ कहो यार। ओके शायद बैरिकेड जीत गया, दोबारा से करेंगे। तो वैनिश फैफनियर को हराने वाला मिल चुका है गाइस, नाइस। ये नहीं सोचा था मैंने, बट वैनिश फैफनियर को हराने वाला मिल गया है। कम ऑन नीचे आ भाई, नीचे नीचे नीचे, यस। बैरिकेड, इसमें सही मस्त मज़ा आ रहा है यार। और मेरे ख्याल से वैनिश फैफनियर को सही में हराने वाला कोई मिल गया है। ओके let's see देखते हैं भाई हो।
ड्रॉ हो गया। तो ये है भाई असली कॉम्पिटिटर वेनिस फेफनियर का। तो ये था barricade Lucifer. ठीक है गाइस, ये बताओ कैसी लगी आज की वीडियो। और हाँ देखते हैं भाइयों, बाय लिंक यहाँ पे मिल जाएगा अभी प्रोडक्ट में, वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हो और देख सकते हो ये भाइयों। और नेक्स्ट जो वीडियो हम करेंगे उसमें हम करेंगे जो फेक बर्स्ट स्प्रिगन है और ओरिजिनल बर्स्ट स्प्रिगन है, इनका कंपैरिजन करेंगे और देखेंगे इनमें से कौन बेटर है, कौन कितना शानदार कुछ कर पाता है। बाकी सब सेम है यार। इसमें ये भी मिल गया मेरे को जो हमें ये मिला, चलो बाद में देखेंगे ये पार्ट्स कल की वीडियो में। तो आज के लिए ये था गाइस, ये क्या था आज के लिए ये था गाइस, इसकी वीडियो थी और इसको हमने देखा आज बैरिकेड को कि क्या कुछ कर पाता है ये और क्या कुछ नहीं कर पाता है ये। स्पिन स्टीलिंग काफ़ी मस्त कर लेता है और काफ़ी काफ़ी मस्त कर लेता है स्पिन स्टीलिंग तो ये, लेकिन अटैक में थोड़ा सा नहीं, अटैक टाइप तो है ही नहीं है ये। इसका जो बैरिकेड है वही इसका सबसे ज़्यादा ड्रॉबैक भी कह सकते हो गाइस, क्योंकि जो इसकी बैरिकेड है उसकी स्पीड को बहुत ज़्यादा ही स्लो कर देती है। beyblade की भी स्पीड को स्लो करती है, लेकिन इसकी स्पीड को ये खुद की स्पीड ज़्यादा स्लो कर लेता है, इसलिए हार जाता है काफ़ी beyblade से। तो ठीक है गाइस, ये थी आज की वीडियो, बताओ कैसी लगी। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।